स्वामी नाराणिहरे, वच्चिनाम्रत गडडा प्रतम प्रक्रणु पच्चीसमू, वीस कोष्णा प्रवाहनू, स्वामी नाराणिहरे, सम्वत अराडसोने छोतेरना ओश्रुदी सप्तमिने दिवस। प्रभात समे, श्री जी महाराच श्री गडडा मध्यी, दादा काचरना दर्बार मां परम मुशनी जाईगाने विशेपदार्या आता। ने दोरो खेस पेर्यो हतो, ने दोरो चौफार उड्यो हतो, औने दोरो फैंटो बाज्यो हतो, ने आतमने पर्थारे, उगमनू मुखार्विन करीने विराज मान हता। ने पोताना मुखार्विन आगर परमहुस तथा देश देशना हरी वक्तनी सवा भराईने बैठी हती। पची श्रीजी महाराज रुपाकरीने बोल्याजे, सधर में युक्त, येवो जे बगवाननों भक्त, तेना अंतरने विशेतो, ओतानू यथार्थ पुर्णकामपणू मनातू नती। अने ते पुर्णकामपणू तो आत्मनिष्टा ने बगवानना मात्मनू उग्णान त्याने करिने स्थाई छे। अने एबयामा जेतली न्यूनता रह छे, तेतली पुर्णकामपणामा न्यूनता रह छे। माते एबयावाना तो बगवानना भक्तने द्रड पने साध्वा, अने एबयामा जेतली खामी रहे, तेतली तो समाधी मापन नडे छे। अने हमला अमे एक खरी वक्तने समाधी करावी हती। ते तेने तेज अतिशे देखाणू, ते तेजने जोईने चीज पाडवा माडी। अने कहूं जे हूं बरूचू, माटे समाधी वाराने पन आत्मक्दाननू जरूर काम पड़े छे। अने पोतानू स्वरूप आत्मा न जाने। ने देहने माने तो तेने घणी काच प्रही जाई छे। अने अमे ते हरी भक्तने समझायूं जे तारू स्वरूप तो आत्मा छे। देह न थी। ने आ लाड़की बाई नाम अने भाटनो देह तेतू न थी। अने अचेद्य, अभेद्य, एवो जे आत्मा ते तारू स्वरूप छे। पची अमे तेने समाधी करावी ने कहूं जे। गणपतीने स्थानके चार पाखडीनू कमर छे। त्या जईने तारू स्वरूप जो अने ज्यारे समाधी वारो गणपतीने स्थानके जाई छे। त्यारे त्या नात सम्बराई छे। त्यारे और प्रकाश देखाई छे। अने तेथी पर ब्रह्मा ना स्थानक ने विशेग जाई छे। क्यारे तेथी नाद परण घणों संब्राई छे, अने प्रकाश परण तेथी अतिशय घणों देखाई छे, अने तेथी पर विश्णुने स्थानक ले जाई छे, क्यारे तेथी अतिशय नाद संब्राई छे, ने तेथी तेथी परण अतिशय देखाई छे, एवी रिते जेम जेम उँच्या उँच्या सानक ने विशे जाई छे तेम तेम वधू नाद संब्राई छे अने वधू वधू प्रकाश देखाई छे अने एवी रिते समाधी मा अतिशय तेच देखाई छे अने अतिशय नाद थाई छे ने कडाका अतिशय थाई छे, ते गमेतेवो धिरजवान होई, तो पन काहरपणू आवी जाई छे, जो अर्जून बगवान ना आउशता अने महा शुर्वी रता, तो पन बगवाननू विश्वरूप जवाने समर्थ थाया नहीं। माटे एम बोल्या जी, हे महराज, आ रूप जोवाने हूँ समर्थ न थी, माटे तमारू जेऊं प्रथम रूप हतूं, तेऊं तमारू दर्शन कराओ, इवी रीते, एवा समर्थ ने पन, समाधी ने विशे, जारे ब्रह्मांड फाटी जाए, एवा कडाका थाय चे, अने जें समुद्र मर्यादा मेले, इवा तेजना समुह देखाई चे, तेरे धीरज रहती न थी, ते सारू देथ की पोतानू स्वरुप जुदू समझू जोईए, अने एवी जे समाधी थाय चे, तेना ब्य भेच चे, एक तो प्राणाय में करीने, प्राण नो निरोद थाय चे, ते भेरो चितनो पन निरोद थाय चे, अने बिजो प्रकार एचे जे, चितने निरोधे करीने, प्राण नो निरोद थाय चे, ते चितनो निरोद क्यारे थाय चे, तो ज्यारे सर्वठेकाने ती व्रुत्ती तूटी ने, एक भगवानने विशे व्रुत्ती जोडाई, अने ते भगवानने विशे व्रुत्ती क्यारे जोडाई, तो ज्यारे सर्वठेकाने ती वासना तूटी ने, एक भगवानना स्वरुप्नी वासना थाय, त्यारे ते व्रुत्ती कोईनी हठावी भगवानना स्वरुप्मती पाची हठे नहीं, जेम कोई कुवो होए, अने ते उपर विश्कोस फरता होए, अने तेनो प्रवा जुदो जुदो चालतो होए, क्यारे ते प्रवा मह जोर होई नहीं, अने ते विश्कोस नो प्रवा भेरो करिये, तो नदीना जेवो अतिशे बरवान प्रवा थाय, ते कोईनो अठावी पाचो अठे नहीं, तेम जेनी व्रुत्ती निर्वासनिक थाई छे, त्यारे तेनू चित्त छे, ते भगवानना स्वरुप्म जुडाई छे, अने जेना चित्तमा संसारना सुखनी वासना होय, तेने तो श्रोत्र इंद्रीय द्वारे अनंत जातना दे शब्द, तेने विशे जुदी-जुदी व्रुत्ती फेलाई जाई छे, तेमज त्वचा इंद्रिये द्वारे हज्यारो जातना जे स्पर्ष तेने विशे जुदी-जुदी वृत्ती फ्यलाई जाये छे तेमज नेत्र इंद्रियनी वृत्ती ते हज्यारो जातना जे रूप तेने विशे फ्यलाई जाये छे तेमज रसना इंद्रियों नी वृत्ती ते हज्यारों जातना जे रस तेमज फिलाई जाई छे तेमज नासी का इंद्रियों नी वृत्ती ते अनन्त जातना जे घंद तेमज फिलाई जाई छे तेमाज कर्म इंद्रियोनी वृत्तियोपन पत्पोताना विशैने विशै हज्जारो प्रकारे फिलाई जाई छे। इवीरी ते डसे इंद्रियो द्वारे एनू अंता करणचे ते हज्जारो प्रकारे फिलाई गेंचे। ते ज्यारे चीत्त ते बगवाननू चिंत्वन करे औने मन ते बगवाननों गाट गडे औने बुद्धी ते बगवानना स्वरुपनों निश्चय करे औने अहंकार ते हुँ आत्माचु ने बगवाननों भक्त चु यहुँच अभिमान धरे त्यारे एनी एक वासना थाई ज प्राने करीने जे चितनो निरोत थाई छे, ते तो अश्ट्रांग योगे करीने थाई छे, ते अश्ट्रांग योग तो यम, नियम, आसन, प्राणायम, प्रत्याहार, ध्यान, धालना और समाधी ए जे आठंग तेने युपता छे, अश्ट्रांग योग ते साधन रूप छे, अणे तेनु उफर ते बगवानने विशे निर्विकल्व समाधी छे, ते ज्यारे इवी निर्विकल्व समाधी थाई छे, ते आरे प्राणने निरोत येकरीने चितनो निरोत थाई छे, अने जो चित निर्वासनिक थाईने भगवानने विशे जुडाई छे तो ते चित ने निरोधे करीने प्राणनो निरोध थाई छे माटे जेम अश्ट्रांग योग साध्वे करीने चित नो निरोध थाई छे त्याम बगवानना स्वरुपने विशे जुडावे करीने चितनो निरोध्थाई छे माटै जे भक्तनी चित्त वृत्ती बगवानना स्वरुपने विशे जुडाणी त्याने अस्ट्रांग योग बगर साधे सधाई रहो माटे अमे कहां जे आत्मनिष्टा अने बगवानना मात्मनु उग्णान इब्या साधन ते द्रण पणे राखवा अने वर्त्मान धर्म छे ते तो बगवाननी आग्ना छे ते जरूर राखवा जे आम ब्राम्मन नो धर्म छे जे नावू दोवू मी पवित्र पणे रहूं ते कोई दिवस चुद्रना घर नू पाणी पिवेद नहीं तेम सस्संगी होए तेने बगवाननी आग्ना मा फेर पाडवोज नहीं क्याम जे कि बगवाननी आग्ना पारे तो तेनी उपर बगवान राजी थाई छे अने बगवाननू मात्मग्णान तथा वैराग्ये सहीत आत्मग्णान एब्यानी अतीश ध्रडता राखवी अने पोताने विशे पूर्ण कामपणू समझ मुझे हवे मारे काई नियुनता रही नती एम समझीने निरंतर बगवाननी भक्ती करवी अने ते समझणने कैफे करीने छकी पन जवू नहीं अने पोताने अकृतार्थ पनू पन मानू नहीं अने जो अकृतार्थ पनू माने तो तेनी उपर जे इवी बगवाननी कृपा थे ते जानिये खारा पात्म बीज बाविऊं ते उग्यूज नहीं अने जो छकी जईने जयम तेम करवा लागे तो जानिये अगनीम बीज नाख्यूं ते बरी गव्व माटे आमें कहूं तेम जे समझे तेने कोई प्रकारनी न्यूनता रह नहीं एम कैने श्रीजी महराज पोताना असनु परपधार्या इती वच्चनाम्रतम एवी दिते गड़डा प्रथम प्रक्रणनु पच्चिस्मु वतनाम्रज्य ते थे थेुँँ स्वामि नणारे स्वामि वाद करी जें कुसंगी ने सत्शंगी मा भेद छे तेम साधर्णमा ने एकांतिक मा भेद छे ने नव योगेश्वर हता तेमा एके वाद करी ते थी आठ जांखा पड़ी गया पचिती ती शर्वे मडी ने एकने मारवा ती और थे तेम एतो इवी बाद छे ने जे एकांतिक होई ते तो निश्काम होई ते एक भगवान नुद निरूपन कर्या करे ने बीजो सकाम होई ते भगवान पासे माग्या करे स्वामि नाड़ारे स्वामि वाद करीजे भगवान नुद ने साधूनु महात्म्य जेम छे तेम समझातू नथी ते कोई ने बे आना, ने कोई ने चाराना, ने कोई ने आठाना, पन जेवो छेतेवो जणातू नथी, ने सांखे तो मुद्दल नथी, ने सांखे विना कसर टड़े नहीं स्वामी नाणारे स्वामी वाद करीजे, कित लाकने भगवान तथा साधू ना संबंधनू सुखावतू होई, ते केनी पेठे, ने कैम समझेतो सुखावे, ए प्रश्णों नो उत्तर करोजे, ये तो साधूता सिखेतो आवे, ते विना तो दोश पीडे, ते थी सुख ना आ आवे, पच्छी पुछू जे, कित लाकने सुख स्वप्नमा आवतू होई, ते केम आवे, ते नो उत्तर जे, ये तो निर्धार नहीं, केम जे स्वप्नमा तो भगवान देखाए, ने बीजू पन देखाए, ने ग्ण्याने करीने थाए, ए ज साधू छे, स्वामी नाणार तो कोटी जन में कसर टड़वानी होई, ते आज टारी नाखे, ने ब्रह्मरूप करी मुके, ए तो गोकुर गाम को पैंडो है नियारो, अने आतो जिब जाली ने बोलिये छे, एम बोल्या, स्वामी नाणारे स्वामी वात करीजे, भगवान जेवतों कोई पदार्थ न थी ते आपन ने मल्या छे, ने जेने दात आपया, ते चावानू नहीं आपे, ने आपना कपर मा काई रोटला नहीं लख्या होई, ने आपने काई प्रभू वेची खादा छे, माटे बगवान भुख्या उठाडे, पन भुख्या सुवारे नहीं, गमे ते वी रिते पन आपये छे, ने प्रभू भजाये ते सारू गरिब राख्या छे, कद आपी प्रुथ्वीनू राज आपयू होद, तो नरक मा पड़ी चुक्या होद, माटे आपनने आपयू नथी, ने आ दे तो पत्रावडाने ठेकाने छे, तेमा लाडवा जमी लेवा, ते शूजे, आ देहे भगवाने मली चुक्या, पचि देहने गमे तेम थाओ, ने दासना दुश्मन हरी के दी होई नई, जेम करशे तेम सुखज थाशे, ने अमने तो हेत आवे छे, ते वात करिये छे, जे, स्वामी नाराये ना नामनों मंत्र बहु बढ़ियो छे, माटे भजन कर्या जे, आवातुना करना दुश्मन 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 अमारा थी थाए नहीं, त्यारे भगवान कहे, आ सुरीनु कल्यान अमे कर्षूं, ते मुझो सुरू, ने मानभा, ने जोबन पगी, ने तको पगी, एतो पापना पर्वत केवाए, एने तो भगवान सत्चंकरावे, पणे साधू थी वड़े नहीं। त्यानों छाटों